नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छपी होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचनाएँ हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके की अथेंटिक अपडेट से मिलती रहें। आगे बढ़ने से पहले एक और ज़रूरी सूचना है कि जो छात्र एडेड जूनियर हाई स्कूल भर्ती की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मार्केट में एक पुस्तक है, चछु प्रकाशन, काफ़ी अच्छी पुस्तक है। जो अनिवार्य प्रश्न पत्र है उसके लिए है सामान्य ज्ञान, समसामयिक घटनाएं, तार्किक ज्ञान के 2000 से ज़्यादा प्रश्न दिए हुए हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो परीक्षा पैटर्न है उस पर आधारित है। तो आप लोग इस पुस्तक को ले सकते हैं किसी भी दुकान से, और अगर ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप लोग इसको सीधे मंगवा सकते हैं। शुरू करते हैं आज की सूचनाओं को। सबसे पहली सूचना है टीजीटी पीजीटी विज्ञापन जारी, फिर पदों में हुई कटौती, चैनल फिर साबित भरोसेमंद, सूचना सही निकली। इसके बारे में मैंने पिछले महीने ही बता दिया था कि जो तदर्थ का मामला है वो समाप्त हो गया है और आप लोगों को जो विज्ञापन है वो 10 से 15 तारीख को आ जाएगा। 15 तारीख की जो डेट है वो मैंने आप लोगों को बताई थी कई बार, और फरवरी के महीने के बहुत सारे वीडियोस मैंने बनाए हैं जिसमें आप लोगों को ये बताया था। और दूसरी तरफ जो विद्यार्थियों का लगातार दबाव भी बढ़ता जा रहा था, एक तरफ प्रतियोगी छात्र मोर्चा के जो छात्र हैं वो लखनऊ में दिनेश शर्मा से मिल रहे थे, यानी कि सरकार के स्तर पर अधिकारियों से बात कर रहे थे। वहीं पर युवा मंच के जो छात्र हैं वो सड़कों पर उतर आए थे और कल बहुत बड़ा प्रदर्शन हुआ था चयन बोर्ड पर ही, जहां पर विद्यार्थियों ने कहा था कि अगर होली के पहले पहले विज्ञापन नहीं आया तो हम होली यही मनाएंगे और जब तक विज्ञापन जारी नहीं होगा तब तक विद्यार्थी यहां से जाने वाले नहीं हैं। इसके लिए विद्यार्थियों ने कई बार प्रदर्शन भी किए प्रयागराज में और अंत में जो बना बना विज्ञापन रखा था वो जारी हो गया। ये भी एक संयोग है कि जब जब प्रदर्शन होता है तब तब कोई ना कोई नोटिफिकेशन जारी होता है। जब पिछली बार 24 फरवरी को धरना प्रदर्शन पत्थर गिरजाघर में हुआ था, ऐतिहासिक प्रदर्शन हुआ था, कई छात्र जो है वो गिरफ्तार हुए थे। उसके बाद तुरंत दरोगा भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ और इसी तरीके से कल भी प्रदर्शन हुआ माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में। उसके बाद से कल टीईटी का शासनादेश भी जारी हो गया और कल ही जो है टीजीटी पीजीटी का संशोधित विज्ञापन भी जारी हो गया। वहीं पर चयन बोर्ड ने फिर से खुराफात कर दी, जैसा कि हमेशा से होता है, पदों को फिर से कम कर दिया गया। पिछली बार का जो विज्ञापन जारी हुआ था वो 15,508 पदों के लिए विज्ञापन जारी हुआ था, 15,508 पदों के लिए विज्ञापन जारी हुआ था और इस बार पंद्रह हज़ार एक सौ अंठानवे पद की ये भर्ती आई है। 300 पद फिर से कम कर दिए गए हैं। यहाँ पर लिखा है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने प्रदेश के सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में पंद्रह हज़ार एक सौ अंठानवे पदों पर शिक्षक भर्ती की घोषणा कर दी है। बोर्ड ने प्रदेश के सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में टीजीटी के 12,603 पदों एवं प्रवक्ता के पच्चीस सौ पंचानवे पदों पर भर्ती के लिए संशोधित विज्ञापन सोमवार को जारी कर दिया। पूर्व में घोषित टीजीटी के 12,913 पदों के सापेक्ष अब की बार 310 पदों को कम करके 12,603 पदों की ही घोषणा की गई है। तो ये पद ये चयन बोर्ड ने कम कर दिए हैं। चयन बोर्ड की ओर से जारी संशोधित विज्ञापन में टीजीटी विज्ञान एवं जीव विज्ञान के लिए अलग अलग पद घोषित कर दिए गए हैं। चयन बोर्ड की ओर से विज्ञापन जारी होने के साथ ऑनलाइन आवेदन पंजीकरण शुल्क जमा करने की जो प्रक्रिया है वो 16 मार्च यानी आज से शुरू हो जाएगी। बोर्ड की ओर से टीजीटी के लिए पहली बार साक्षात्कार हटा दिया गया है। एमएड पीएचडी के वेटेज पूर्व की भांति मिलते रहेंगे। चयन बोर्ड ने टीजीटी प्रवक्ता के लिए शैक्षिक अर्हता में किसी प्रकार का कोई भी परिवर्तन नहीं किया है। अभ्यर्थी 11 अप्रैल 2021 तक ऑनलाइन आवेदन के लिए पंजीकरण कर सकते हैं। आवेदन पूरा करने के बाद शुल्क जमा करने के पश्चात आवेदन सबमिट करने की जो अंतिम तारीख है वो 15 अप्रैल 2021 रखी गई है। शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन के लिए अभ्यर्थी चयन बोर्ड की जो ऑफिशियल वेबसाइट है U P S E S S B dot O R G जाकर के ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वेबसाइट पर शिक्षक भर्ती से जुड़े सारे नियम और संबंधित विषय के बारे में शैक्षिक अर्हता की जानकारी भी उपलब्ध करा दी गई है। और जो वेबसाइट है, जो नोटिफिकेशन है, उसमें ये बता दिया गया है कि हिंदी वालों के लिए क्या अर्हता है, इतिहास वालों के लिए क्या अर्हता है, तो वहाँ पर जाकर के आप लोग देख सकते हैं। नहीं तो आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल है जिसकी जो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर चले जाएंगे, वहाँ पर भी आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। शिक्षक भर्ती के लिए आवेदकों की जो आयु है वो एक जुलाई 2020 को 21 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। अधिकतम आयु की कोई भी चर्चा नहीं की गई है। वहीं पर कुछ और भी बातें यहाँ पर लिखी गई हैं, जैसे उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की ओर से 2016 के बाद घोषित पहली शिक्षक भर्ती में ईडब्ल्यूएस अभ्यर्थियों को 10% आरक्षण की व्यवस्था कर दी गई है। चयन बोर्ड की ओर से कहा गया है कि आरक्षण का जो लाभ है वो उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थियों को ही मिलेगा। वहीं पर तदर्थ शिक्षकों के बारे में भी लिखा है कि तदर्थ शिक्षकों को एक वर्ष की सेवा पर डेढ़ अंक का वेटेज दिया गया है, जबकि पूर्व में घोषित भर्ती में एक दशमलव पचहत्तर अंक का वेटेज तय किया गया था। चयन बोर्ड ने पूर्व में अधिकतम 35 अंक का वेटेज देने के प्रावधान किया था, इसे कम करके 30 अंक कर दिया गया है। टीजीटी प्रवक्ता के लिए प्रत्येक विषय के सापेक्ष एक ही आवेदन लिए जाएंगे। एक विषय से अधिक के लिए अलग-अलग आवेदन करना होगा। चयन बोर्ड की ओर से जारी सूचना में कहा गया है कि अभ्यर्थी यह देख लें कि आवेदन की अंतिम तिथि तक वह अर्हता रखते हैं कि नहीं रखते। तो अर्हता जो है आपको लास्ट डेट तक आपके पास सभी प्रमाण पत्र हो जाने चाहिए। टीजीटी प्रवक्ता के आवेदन के लिए अलग-अलग शुल्क भी यहाँ पर दिया हुआ है। तो, तो ये जीत हो गई है सभी छात्रों की, चाहे वो युवा मंच हो, चाहे वो प्रतियोगी छात्र मोर्चा हो, चाहे वो एक एक विद्यार्थी हो जो धरने प्रदर्शन पर आया और जिन्होंने वीडियो को शेयर किया, जिन्होंने सोशल मीडिया में भी क्रांति मचाई। नहीं तो ये सब जो नोटिफिकेशन है सब रखे हुए थे, चाहे वो टीईटी का हो, चाहे वो दरोगा भर्ती का हो, चाहे वो TGT PGT का हो। ये नोटिफिकेशन इसीलिए जारी हुए हैं क्योंकि छात्रों का दबाव था। इसके बाद में जो अगली सूचना है वो यूपीटीईटी की है। 2020 के लिए ऑनलाइन आवेदन 18 मई से, परीक्षा के लिए 11 मई को आएगा विज्ञापन। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 के लिए ऑनलाइन आवेदन 18 मई 2021 से शुरू हो जाएगा। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से 11 मई को यूपीटीईटी 2020 के लिए विज्ञापन जारी किया जाएगा। 25 जुलाई परीक्षा की तारीख प्रस्तावित की गई है। ऑनलाइन पंजीकरण 18 मई से शुरू होकर के 1 जून 2021 तक चलेगा। अभ्यर्थी यूपीटीईटी के लिए 2 जून तक परीक्षा शुल्क जमा कर सकेंगे। भरे हुए आवेदन का प्रिंट लेने की अंतिम तिथि 3 जून तय की गई है। 20 अगस्त को परिणाम जारी कर दिया जाएगा। शासन के विशेष सचिव आरवी सिंह की ओर से महानिदेशक स्कूली शिक्षा को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से 25 जुलाई को प्रस्तावित परीक्षा तिथि के साथ संशोधित कार्यक्रम भेजा गया है। शासन की ओर से जारी सूचना में 25 जुलाई को टीईटी के बाद 20 अगस्त 2021 को परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। तो ये जो पूरा परीक्षा कैलेंडर है कि कब से आवेदन लिए जाएंगे, कब परीक्षा होगी, कब एडमिट कार्ड जारी होंगे और कब परिणाम आएगा और परिणाम के बाद में कब आप लोगों को मार्कशीट मिलेगी, इसके बारे में भी जानकारी दे दी गई है। और इसका भी आपको अगर शासन आदेश चाहिए तो आप लोग जल्दी से टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। अगली सूचना एक भ्रष्टाचार की है। भर्ती भ्रष्टाचार, सभी जगह भ्रष्टाचार होता है, चाहे वो केंद्र सरकार हो चाहे वो राज्य सरकारें हों। लिखा है सेना भर्ती घोटाला, 7 सैन्य अफसरों समेत 23 पर मुकदमा। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी सीबीआई ने सेना भर्ती घोटाले में बड़ी कार्रवाई करते हुए 5 लेफ्टिनेंट कर्नल, 2 मेजर समेत 23 लोगों पर एफआईआर दर्ज की। इनमें 17 सैन्यकर्मी और 6 नागरिक हैं। सभी पर सेवा चयन बोर्ड यानी एसएसबी के जरिए अफसरों और अन्य भर्तियों में घूस लेने और अनियमितता बरतने के आरोप हैं। इस बड़े रैकेट का mastermind army air defence corps के लेफ्टिनेंट एमवीएसएनए भगवान को बताया जा रहा है। सीबीआई ने इस मामले में सोमवार को दिल्ली कैंट स्थित बेस अस्पताल समेत 13 शहरों के 30 स्थानों पर व्यापक तलाशी अभियान चलाया। अलग-अलग तरीकों से इस भर्ती में भ्रष्टाचार होता था, जैसे कि कभी मेडिकल के नाम पर घूस दी जाती थी, कभी अन्य चीज़ों के नाम पर जो है घूस मांगी जाती थी। आरटीजीएस से भी पैसे लेते थे और यूपीआई के जरिए भी पैसे लेते थे। अगली जो सूचनाएं हैं कुछ वो हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। यहाँ पर लिखा हुआ है कि पुरातत्व की डिग्री वाले भी कर सकेंगे आवेदन। असिस्टेंट प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर की जो भर्ती आई है उसमें प्राचीन इतिहास के पदों पर भर्ती के लिए अब पुरातत्व विषय की degree master of archaeology and heritage management के अभ्यर्थी भी आवेदन कर सकेंगे। यह निर्णय सोमवार को उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग की बैठक में लिया गया। विज्ञापन संख्या 50 के तहत प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालयों में उनचास विषय में असिस्टेंट प्रोफेसर के 2002 पदों पर भर्ती के लिए इन दिनों ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया चल रही है। इसमें असिस्टेंट प्रोफेसर प्राचीन इतिहास के 25 पद शामिल हैं। वहीं पर असिस्टेंट प्रोफेसर की जो भर्ती है उसमें कुछ अन्य विषय को शामिल करने की मांग भी बढ़ रही है। ये देखिए, यहाँ पर लिखा है कि पात्रता बदलने से असंतुष्ट अभ्यर्थियों ने किया प्रदर्शन। विज्ञापन संख्या 50 के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर के 2002 पदों पर शुरू हुई भर्ती प्रक्रिया इस बार बायोटेक्नोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री एवं माइक्रोबायोलॉजी को वनस्पति विज्ञान एवं जंतु विज्ञान विषय में असिस्टेंट प्रोफेसर के पद की पात्रता में कोई स्थान नहीं दिया गया। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग में ज्ञापन देने के बाद भी कोई सुनवाई नहीं हुई। तो सोमवार को इन विषयों के अभ्यर्थियों ने उच्च शिक्षा निदेशालय में प्रदर्शन किया और मांग की कि अगली बार जब रिक्त पदों का अधियाचन भेजा जाए तो उनके विषय को भी वनस्पति विज्ञान एवं जंतु विज्ञान विषय का अंतर संबद्ध विषय माना जाए ताकि वो पूर्व की भांति आवेदन कर सके। बात हो रही थी लोक सेवा आयोग की भर्ती की, तो R O A R O mains बीस अभ्यर्थियों ने वापस लिए हैं नाम। समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी 2016 की मुख्य परीक्षा में शामिल हुए 20 अभ्यर्थियों ने परीक्षा से अपना अभ्यर्थन वापस लेने के लिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की को प्रार्थना पत्र दिया है और इन अभ्यर्थियों के नाम वापस लेने से आर ओ ए आर ओ भर्ती परीक्षा में स्पर्धा कुछ कम होगी। खासतौर से बात हो रही है आर ओ परीक्षा की, आर ओ की। और नीचे लिखा है कि अब मुख्य परीक्षा में शामिल हुए अन्य अभ्यर्थियों के लिए चयन के अवसर बढ़ जाएंगे। आयोग ने आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सोलह की मुख्य परीक्षा में शामिल हुए अभ्यर्थियों से आवेदन मांगे थे कि अगर उनका चयन किसी अन्य पद पर हो चुका है तो वे इस परीक्षा में अपना अभ्यर्थन नहीं रखना चाहते हैं तो अभ्यर्थन वापस लेने के लिए 19 से 26 फरवरी तक आवेदन कर सकते हैं। इस बीच आयोग को कुल 20 अभ्यर्थियों के आवेदन मिले। आयोग ने इस साल 30 जनवरी को खंड शिक्षा अधिकारी और 17 फरवरी को पीसीएस 2019 का अंतिम चयन परिणाम जारी किया था। इसमें तमाम ऐसे अभ्यर्थियों को भी अंतिम रूप से चयन हुआ था जो आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सोलह की मुख्य परीक्षा में शामिल हुए थे। पीसीएस में चयन के बाद अगर आर ओ ए आर ओ की मुख्य परीक्षा में उनका चयन हो जाता तो ऐसे अभ्यर्थी पीसीएस या बीईओ के पद को ही तरजीह देते और आर ओ ए आर ओ के जो पद हैं वो खाली रह जाते। इसी को ध्यान में रखते हुए आयोग ने अभ्यर्थन वापसी के लिए आवेदन मांगे थे। पिछले लगभग डेढ़ साल से ये लोक सेवा आयोग ने ये एक अच्छी परंपरा शुरू की है कि जब भी कोई परिणाम आना होता है उसके पहले से एक जानकारी मांगी जाती है कि जिन अभ्यर्थियों को अपना अभ्यर्थन वापस लेना हो यानी उनको वो नौकरी ना करनी हो तो वो बता दें ताकि उनकी जगह पर किसी कम नंबर वाले को नौकरी दे दिया जाए, यानी कि जो सीट है वो बर्बाद ना हो। चूँकि लगातार जब परिणाम आते हैं तो बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी होते हैं जो कई जगह सेलेक्ट हो जाते हैं। एक ही अभ्यर्थी का जो चयन है वो कई भर्ती में हो जाता है और जो पद है वो रिक्त हो जाता है। लोक सेवा आयोग चूंकि वेटिंग लिस्ट निकालता नहीं है। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का जो परिणाम है वो जारी कर दिया गया। लिखा सड़सठ हजार सात सौ चालीस चयनित पास हुए हैं और कर्मचारी चयन आयोग ने कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव दिल्ली पुलिस 2020 कंप्यूटर आधारित परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया। सोमवार को जारी किए गए परिणाम में सड़सठ हजार सात सौ चालीस अभ्यर्थी शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए सफल हुए हैं। सफल होने वालों में से ग्यारह हजार दो सौ छत्तीस एस सी, तीन हजार सड़सठ एस टी, तेरह हजार चार सौ छिहत्तर ओबीसी और तैंतीस हजार छह सौ बारह सामान्य अभ्यर्थी हैं। ईसीसी ऑनलाइन परीक्षा में पंचानवे फीसदी उपस्थित रही है। लिखा इविंग क्रिश्चियन कॉलेज में सोमवार को शुरू हुई बीसम सेमेस्टर की ऑनलाइन परीक्षा में तकरीबन पंचानवे फीसदी उपस्थिति रही। नए सत्र में प्रदेश में बढ़ेंगी एमबीबीएस की नौ सौ बहत्तर सीटें। नए शैक्षिक सत्र 2021-22 से प्रदेश के सरकारी मेडिकल कॉलेजों में एमबीबीएस कोर्स की नौ सौ बहत्तर सीटें बढ़ाई जाएंगी। सरकारी कॉलेजों में पीजी कोर्सेज की भी एक सौ पैंसठ सीटें बढ़ेंगी। चिकित्सा शिक्षा विभाग की ओर से सीट बढ़ाने का प्रस्ताव राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान आयोग एनएमसी को भेज दिया गया है। प्रदेश में अभी सरकारी मेडिकल कॉलेजों में एमबीबीएस कोर्स की उनतीस सौ अट्ठाईस सीटें हैं। नौ सौ बहत्तर सीटें बढ़ाने के प्रस्ताव को एनएमसी की हरी झंडी के बाद एमबीबीएस कोर्स की उनतालीस सौ सीटें हो जाएंगी। अब्दुल कलाम टेक्निकल यूनिवर्सिटी में पहली बार ऑनलाइन प्रवेश परीक्षा होगी। प्रदेश में फार्मेसी, मैनेजमेंट और डिजाइन संस्थानों में प्रवेश के इच्छुक विद्यार्थियों को इस बार पहली बार ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट से गुजरना होगा। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्राविधिक विश्वविद्यालय द्वारा इस बार पहली बार नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए के माध्यम से राष्ट्रीय स्तर पर प्रवेश परीक्षा कराई जाएगी। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन 18 मार्च से शुरू हो रहे हैं, जबकि प्रवेश परीक्षा 16 मई को प्रस्तावित है। इन कोर्सों की प्रवेश परीक्षा में प्रदेश से हर साल लगभग 70 से पचहत्तर हजार विद्यार्थी शामिल होते हैं। पहले इसको यूपीटीयू का एग्जाम हुआ करता था, फिर UP state engineering entrance exam के नाम से ये परीक्षा होती थी और इस बार अब ये परीक्षा जो है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी करवा रही है। अंत में एक सूचना है जो current affairs से संबंधित है, हो सकता है किसी परीक्षा में ये पूछा भी जाए। जल्द बनेगा दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल। नीचे लिखा है कि जल्द ही जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक सीधी रेल सेवा शुरू हो जाएगी। दुनिया का सबसे ऊंचा चिनाब रेलवे ब्रिज बनकर के तैयार होने वाला है। इससे न केवल यात्री ट्रेन बल्कि सैनिकों की स्पेशल ट्रेनें भी तेज रफ्तार से पहुंच सक पहुंच सकेंगी। और जम्मू कश्मीर बारामूला लिंक रेल प्रोजेक्ट के तहत बनने वाले चिनाब आर्क का निचला आर्क सफलतापूर्वक जोड़ दिया गया है। इस महीने के अंत तक ऊपर वाले आर्क का काम भी पूरा कर लिया जाएगा और इसके बाद में रेलवे ट्रैक बिछाने का काम शुरू कर दिया जाएगा। तो ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य कर दें। एक सूचना और कि जो विद्यार्थी टीईटी की तैयारी कर रहे हों या पीजीटी टीजीटी की, तो वो लोग पीएस परिहार ऑनलाइन क्लासेस वाला जो ऐप है उसको ज़रूर डाउनलोड कर लें। उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सारे कोर्स टीईटी के और TGT PGT के उसमें उपलब्ध हैं। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।